सत श्री अकाल बेटा जी, आज हम पढ़ेंगे टॉर्क के बारे में। टॉर्क को हम समझ सकते हैं एक रोटेटिंग फोर्स की तरह, यानी कि वो फोर्स जो रोटेशन पैदा करे, घुमाव पैदा करे। यहाँ पर एक मैं चौक ले लेता हूँ। अगर इस चौक को सिंपल फोर्स लगाई जाए ऊपर की तरफ तो इसने मूव कर जाना है। बट what if अगर मैं इसका एक पॉइंट पकड़ कर रख लूँ, यानी कि दबा के रख लिया इस फिंगर से। अब यहाँ पर यहाँ पर इस पॉइंट पर अगर मैं फोर्स लगाऊं तो देखिए ये आगे मूव नहीं कर रहा है, ये रोटेट हो रहा है। तो इस टाइम मैं कह सकता हूं मैं टॉर्क लगा रहा हूं, है क्या, रोटेटिंग फोर्स लगा रहा हूं। किस पॉइंट पर? यहां। इसकी एक्सिस कहां होगी? जहां से आपने दबा के रखा है, जहां से मूव नहीं कर रहा, उसे बोलते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन। यानी कि ये ऑब्जेक्ट किसकी एक्सिस पर रोटेट होगा? इस पॉइंट की एक्सिस पे। इस तरह से ऊपर जा रहा होगा ये, आपकी तरफ, कैमरे की तरफ आती हुई एक्सिस। तो यहां पर आप इसको रोटेट कराएंगे फोर्स से। यहां जो आर वेक्टर होगा वो होगा एक्सिस ऑफ रोटेशन से लेकर जहां पर आपने फोर्स अप्लाई की है उस पॉइंट तक, और इसकी डायरेक्शन ऐसे ही होगी, यानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन से जाती हुई point of application of force की तरफ। तो हम यहाँ पर जो फोर्स लगा रहे हैं इसके कारण इसमें घुमाव कितना पैदा हो रहा है वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, और वो हम कैलकुलेट करते हैं टॉर्क कैलकुलेट करके। टॉर्क को डिनोट किया जाता है टाउ सिंबल से। टी की तरह ही है, बस यहाँ पर हमने ऐसे इस तरह से बना देना है। इसे टाउ एक ग्रीक लेटर है, उससे डिनोट करते हैं। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, यानी कि इसकी दिशा होगी, और इसे कैलकुलेट किया जाता है आर जो एक्सिस ऑफ रोटेशन से एप्लीकेशन ऑफ फोर्स है उस पॉइंट तक अगर वेक्टर खींचें यहां से इस तरफ, वो वाला वेक्टर और उसका क्रॉस प्रोडक्ट ले लीजिए। ये सिंपल मल्टीप्लिकेशन नहीं है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है। आप उस फोर्स से इसे क्रॉस प्रोडक्ट ले लीजिए, तो ये जो निकलेगा, इनका क्रॉस प्रोडक्ट की जो वैल्यू निकलेगी उसे हम टॉर्क की वैल्यू बोलेंगे। उसकी डायरेक्शन क्या होगी? वही डायरेक्शन जो आर क्रॉस एफ की होगी। डायरेक्शन में जाने से पहले इसका मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं, यानी कि अगर सिर्फ इसकी वैल्यू की बात करें, वेक्टर्स हटा दें, तो ये खुलकर आ जाएगा आर एफ साइन थीटा। यहां पर ये थीटा क्या है? थीटा है angle between R vector and F vector. अब देखिए कुछ एक सैंपल प्रॉब्लम कर लेते हैं जिससे हम टॉर्क कैलकुलेट कर सकें। मान लीजिए हम फोर्स लगाते हैं 10 न्यूटन की और यहीं से चौक पकड़ा हुआ है, और मान लीजिए हमारा चौक जो है थोड़ा सा बड़ा ले लेते हैं, 5 मीटर का चौक हो गया, 5 मीटर की लेंथ हो गई।
तो क्या हम टॉर्क कैलकुलेट कर सकते हैं? टॉर्क हो जाएगा R F sine theta, R की वैल्यू एफ की वैल्यू इंटू साइन थीटा क्या है, angle between these two vectors जो है 90 डिग्री। साइन 91 होता है तो ये वैल्यू आ जाएगी 50। यूनिट बता सकते हैं क्या हो सकते हैं? देखिए टॉर्क होती है R F sine theta, sine theta के तो कोई यूनिट नहीं होते, आर के होते हैं मीटर और फोर्स के होते हैं न्यूटन। तो इसके जो यूनिट बन जाएंगे वो बन जाएंगे न्यूटन मीटर। इसे याद रखें, टॉर्क के जो यूनिट हैं वो आ जाते हैं न्यूटन मीटर। ये तो हुई सिर्फ वैल्यू, यानी कि हमने सिर्फ मैग्नीट्यूड निकाला, पर हमने तो स्टार्टिंग में टॉर्क को डिफाइन किया था कि टॉर्क की तो डायरेक्शन भी होती है और उसकी डायरेक्शन होगी जो आर क्रॉस एफ की डायरेक्शन होगी, यानी कि डायरेक्शन कैसे निकालें। तो देखिए डायरेक्शन निकालने के लिए हम राइट हैंड रूल यूज करेंगे। आर की आर से चलते हुए आर से चलते हुए अपनी हथेलियों को आर की तरफ रखेंगे और फोर्स की तरफ मूव करेंगे तो हमें ऊपर को थंब मिलेगा। अगर ऊपर को थंब मिलता है या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है तो हम इसे बोलेंगे कि ये पॉजिटिव वैल्यू है। याद रखिए अगर हमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मिलती है हमारे राइट हैंड रूल से तो हम उसे पॉजिटिव मानते हैं, और अगर हमें अगर हमें क्लॉकवाइज मिलती है तो हम उसे नेगेटिव वैल्यू मानेंगे टॉर्क की। यहां पर कैसे मिली? आर से एफ की तरफ गए। अब देखिए अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है वेक्टर्स में कि आर की तरफ से वेक्टर हम एफ की तरफ कैसे जाएं, तो आप यहां पर इस एक्सिस को आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वेक्टर को हम हमेशा शिफ्ट कर सकते हैं। तो आर वेक्टर को आगे समझ लीजिए, इस वेक्टर को भी ऊपर ले जाइए, तो अब आर क्रॉस एफ आराम से आपको मिल जाएगा। एफ इस तरफ है, आगे शिफ्ट कर सकता हूं, आर को इस तरफ शिफ्ट कर सकता हूं, तो हमारा जो क्वेश्चन है वेक्टर का वो कैसा बन जाएगा। देखिए आर थोड़ा इस तरफ हो जाएगा और हम टेल से टेल मिला सकते हैं, अब एफ इस तरह हो जाएगा। अब आर क्रॉस एफ, चलिए थीटा के हिसाब से चलिए, आर से आर से एफ की तरफ, अंगूठा ऊपर की तरफ मिल रहा है तो आप पॉजिटिव वैल्यू बोलेंगे। आर क्रॉस एफ हो कौन सी डायरेक्शन रही है, एंटी क्लॉकवाइज, तब भी उसे उस तरह से भी देख सकते हैं कि वो एक पॉजिटिव वैल्यू होगी। इस एग्जाम्पल के बाद हम ये बातें समझ सकते हैं कि टॉर्क जो है वो आर क्रॉस एफ है। इसका मतलब ये टॉर्क जो होगी तीन चीज़ों पे डिपेंड करेगी। आप फोर्स ज़्यादा लगाएंगे तो टॉर्क ज़्यादा प्रोड्यूस होगी क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन है। आप आर ज़्यादा रखेंगे यानी कि एक्सिस से एप्लीकेशन ऑफ फोर्स जितनी दूर रखेंगे उतनी ही अच्छी टॉर्क मिलेगी आपको। और एक और चीज़ है, ये खुलकर क्या हो जाता है, आर एफ साइन थीटा, यानी कि एंगल पर भी डिपेंड करेगा। तो, तो टॉर्क होगी वो तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है, एक आर पे, एक एफ वेक्टर पे, और तीसरा उनका क्रॉस किस तरह से है, यानी कि उनके बीच में एंगल किस तरह से है।
अब सेम एग्जांपल ही चलिए, हमने यहाँ पर निकाल ली है टॉर्क। अगर 10 न्यूटन की फोर्स निकल रही है तो हमें 50 न्यूटन मीटर की टॉर्क हमें मिल रही है। व्हाट इफ अगर मैं फोर्स ऑफ एप्लीकेशन को थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर दूं, मान लीजिए मैं अब 3 मीटर पे फोर्स लगा रहा हूं, क्या मुझे उतना ही रिजल्ट मिलेगा जितना यहां मिल रहा था या उससे कम मिलेगा? बताइए। यहां पर 10 न्यूटन लगा रहे हैं, फोर्स बराबर अब 3 मीटर एक्सिस से 3 मीटर दूर लगा रहे हैं, तो आप पाएंगे कि आपका घुमाव कम हो गया, आप उसे कम घुमा पा रहे हैं। फोर्स तो हमने सेम लगाई, बट यस अब हम क्या कहेंगे, आपने टॉर्क कम लगाई। क्यों? हम कैलकुलेट भी कर सकते हैं। देखिए अब इस केस में क्या हो रहा है, यहां पर हमारा वो एक्सिस ऑफ रोटेशन था, जो आर वेक्टर होता है वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो आप अप्लाई कर रहे हैं फोर्स वहीं तक होता है। डायरेक्शन होगी ये, और फोर्स लग रही है 10 न्यूटन की। तो अब दोबारा से अगर हम लगाएं torque vector is equal to R cross F, खोल देते हैं इसको R F sine theta. Magnitude की बात करें, पहले मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं। आर होगा 3 का इस बार, क्योंकि हमने जो फोर्स की पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन था वो पास ले आए हैं, 5 मीटर नहीं रहा, तो 3 से मल्टीप्लाई होगा इस बार। फोर्स तो सेम ही रही, एंगल हमने चेंज नहीं किया, अभी भी 90 डिग्री उन दोनों के बीच में है, तो ये भी साइन 90 क्या होता है, 1 होता है। तो देखिए अभी हमें क्या मिल रही है, टॉर्क 30 न्यूटन मीटर की मिल रही है। इसी तरह अब हम आगे भी कर सकते हैं, और पास जाएंगे तो क्या होगा, और टॉर्क कम हो जाएगी। और सोचिए अगर मैं यहीं पर फोर्स लगा दूं इस एक्सिस ऑफ रोटेशन पे, तो क्या इसको कोई घुमाव मिलेगा भी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, जीरो। क्यों? क्योंकि इस वक्त आर वेक्टर बन ही नहीं पा रहा, आर तो इतना छोटा होगा, मान लीजिए जीरो ही हो जाएगा वो। तो उसके कारण जब जीरो से किसी भी चीज को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, हमें टॉर्क नहीं मिलेगा, यानी कि घुमाव नहीं मिलेगा। ये हमारी कॉमन सेंस भी है। इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर यहाँ एक्सिस है, यानी कि यहाँ से पकड़ा गया है वो एलिमेंट, यानी कि एक कील ठोक सकते हैं या फिक्स कर सकते हैं, और यहाँ से इसको फोर्स लगाई जा रही है एक 10 न्यूटन की, यानी कि ये टोटल 10 मीटर का है आर वेक्टर इस केस में। और एक आदमी दूसरी तरफ से फोर्स लगा रहा है, बट उसका जो पॉइंट है फोर्स एप्लीकेशन का वो 5 मीटर दूरी है। तो इससे क्या फर्क पड़ेगा? जिस तरह से ये उसी तरह के क्वेश्चन हो गए कि अगर 5 न्यूटन की फोर्स इस तरफ लग रही है और दूसरी तरफ से कोई 2 न्यूटन की फोर्स लगा रहा है, तो हम क्या कर देते थे, नेट फोर्स कितनी होगी, इस डायरेक्शन में होगी 3 न्यूटन की। उसी तरह से हमें समझना है कि अब नेट टॉर्क कैसी निकाली जाए। तो हमें नेट टॉर्क के लिए नेट जो टॉर्क आएगा, हम टॉ नेट करके लिख सकते हैं इसको, वो क्या आ जाएगा, torque in case of this plus torque in this case of this case. पहले देख लेते हैं ये वाले केस में टॉर्क है जो टॉ वन होगा वो होगा R F, R cross F, यानी कि वो बराबर हो जाएगा R F sine theta. Magnitude की भी बात करते हैं, दोनों के बीच में 90 डिग्री है तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन ही होगा। आर कितना है, 10 है, और फोर्स कितना है, 10, तो 100 न्यूटन मीटर। क्या डायरेक्शन बता सकते हैं इसकी? इसकी डायरेक्शन कैसे होगी? देखिए आर वेक्टर की डायरेक्शन हमेशा एक्सिस से चलकर पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन तक जाती है, तो ये हो गया आर वेक्टर। इसको थोड़ा आगे ले जाइए, इसको भी आगे ले जाइए। अब आर क्रॉस एफ कीजिए, आपकी तरफ थंब आ रहा है, राइट हैंड से क्रॉल करेंगे तो आपकी तरफ थंब आ रहा है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज, तो ये ठीक वैल्यू है, हमें इसे पॉजिटिव मानना चाहिए, इसीलिए इसे आगे पॉजिटिव लगाने की ज़रूरत नहीं। 100 न्यूटन मीटर का हमें टॉर्क मिल रहा है और पॉजिटिव टॉर्क क्योंकि इस तरफ घूम रहा है, हम इस तरफ रोटेट कराने की कोशिश कर रहे हैं। What about second type, what about the second case? ये जो आदमी फोर्स लगा रहा है इसका भी आर क्रॉस एफ निकाल लेते हैं, ये हो जाएगा आर एफ साइन थीटा। यहाँ भी 90 डिग्री ही है, आर वेक्टर, सॉरी ये नहीं, इस तरह से ही होगा, दूसरी तरफ नहीं होगा एरो, यहाँ से इस तरफ ही होगा। तो यहाँ पर आर हो जाएगा हमारा 5, एफ हो जाएगा 10, साइन 91 हो जाएगा, लिखने की जरूरत नहीं थी फिर भी हमने लिख लिया 50 न्यूटन। क्या ये इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा? अरे नहीं, ये तो इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कर देगा, और उसके लिए हम क्या लगाते हैं, नेगेटिव साइन लगाते हैं। अगर आपको देखना है तो देखिए इसका आर इतना है, ले जाइए आगे, और एफ को ले आइए नीचे। अब आर से एफ की तरफ जब आप जाएंगे तो अंगूठा आपका बुक के अंदर जा रहा होगा। जब अंगूठा आपको नहीं दिखेगा और बुक की तरफ आपसे अवे जा रहा होगा, उस वैल्यू को हम नेगेटिव लगाते हैं। तो किसी तरह भी समझ सकते हैं, या तो एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज देख लीजिए, नहीं तो आप अपने हाथ को क्रॉल करके भी डायरेक्शन देख सकते हैं। अब इन दोनों के केसेस में अगर हमने निकाल लिया है टॉर्क, तो what is the net torque? तो नेट क्या हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, यानी कि 100 minus 50 is equal to 50 newton metre, यानी कि हमें 50 न्यूटन मीटर का नेट टॉर्क मिलेगा। कौन सी डायरेक्शन में? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब एक और क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर इसको एक्सिस को फिक्स कर दिया, यहाँ पर लग रही है 10 न्यूटन की फोर्स 10 मीटर पर, ये रहा इसका आर वेक्टर। कहीं भी बना सकते हैं, वेक्टर्स को शिफ्ट कर सकते हैं। और ये लग रही है फोर्स 5 मीटर पे, बट इसका जो मैग्नीट्यूड है वो है 20 न्यूटन का। ये आदमी जो है 20 न्यूटन की फोर्स लगा रहा है, हम 10 न्यूटन की फोर्स लगा रहे हैं। तो देखते हैं नेट टॉर्क क्या होगा। अब इसको जरा जल्दी ही कर लेते हैं। यहाँ पर इन दोनों फोर्सेस के कारण क्या हो जाएगा, आर एफ साइन थीटा निकाल के बताइए, आर इंटू एफ हंड्रेड हो जाएगा, साइन 90 ही है यानी कि दोनों के बीच में 90 डिग्री है, तो न्यूटन मीटर, क्योंकि ये क्लॉकवाइज को ही टर्न कराएगा, ऊपर अंगूठा आएगा तो आप उसको पॉजिटिव ही मानेंगे। This is for this. What about this, इसमें भी कर देते हैं आर इंटू एफ, बट ये इसको नीचे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना चाहेगा, जिसके कारण अंगूठा नीचे जाएगा हमारा, और हम बोलेंगे ये तो नेगेटिव हो गया। कितनी वैल्यू आ जाएगी इसकी, साइन 91 लिखने की ज़रूरत नहीं है, और यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी minus hundred newton metre. What is the net torque now? Net torque कितनी हो गई, दोनों को ऐड कीजिए, हंड्रेड माइनस हंड्रेड जीरो, यानी कि ये रोटेट नहीं होने वाला। आप यानी कि जो नेट इफेक्ट है वो कुछ भी नहीं होगा, ये जो चौक है ये मूव नहीं करेगा, या जो भी ऑब्जेक्ट आपने 10 मीटर का रखा है वो नहीं मूव होगा। पर ये देखिए, ये आदमी लगा रहा था 20 न्यूटन की फोर्स और हम लगा रहे थे सिर्फ 10 न्यूटन की फोर्स, तब भी हमने इसको टक्कर दे दी, बराबर कर दी फोर्स, क्योंकि जब भी रोटेशन की बात होगी अकेली फोर्स मैटर नहीं करेगी, फोर्स और डिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन मैटर करता है, और तीसरी चीज एंगल मैटर करता है, जिसके क्वेश्चंस हम नेक्स्ट Video में करेंगे।